रोटी कपड़ा की खोज में गया था किसान, खेत पर वापस आया तो देखा घर राख हो चुका था बांदा के बदोसा लॉक्टाउन के दरान, बदोसा थानसित के ढूडा पुरुआ अंस तुर्रा गाउं में रविंद्रयादो पुत्यश्वर्गी महस्यादो की घर में आग लगचाने से घर में रखे ग्रिहस्तिव का सामान वा अनाज जलकर खाख हो गया घटना के सभी लोग खेत में थे, आगजनी की इस घटना से लाखो का नुक्सान हुआ है दोपहर में बदोशा साना छेतर के ढूढ़ा पुर्वा अंस तुर्रा गाउं में रविंद्रयादो के घर आग लगगई आग की लप्टे देख लोग धोड कर आग बुझानी में जुट गए आगजनी की सुचना पर बदोशा पुलिस थाने से सब इक्सपेक्टर संजय सिंग पुलिस फोर्स के साथ मौके पर पहुचे जब देखा कि आग तेजी से साथ पूरे घर में फैल रहा है तो SI महोदय ने स्वयम सेढ़ी का सहारा लेकर पानी से भरी बाल्टी को लेकर आग बुझानी में डट गए और चार तरफ पानी उपर से डाले लगे जिस्से की गरीब का घर बच जाए उनके साथ सहोगी जोखने आदो हैंट पम से पानी भर कर पहुचा रहे थे बहुत ही अच्छा बंदो साथ हाने पुलिस का कार सराहनी रहा वहाँ की जनता ने पुलिस को अच्छे कार के लिए सराहना दिया बांदा से अजय यादों की रिपोर्ट कब लगी है तो तुम घर में थे जब आग लगी है क्या क्या जल गया है यहां फाइर बेट की गाड़ी आई है अभी नहीं आई नहीं आई पुलिस बस मौके पर आप आई आप आई आप आई इसे आग लगी है यह पीछे साइज से घूरे से आग लगी है क्या क्या समान जला इसका इसका खाने पीने के सब चला गया पूरा घर ही जल गया जब देखे वह बचा ही नहीं कुछ क्या नाम है आपका यह कौन से पुरुवा है ठूड़ा अच्छी आग किसके घर में लगी है यह पप्पू के घर में लगी मैंने महेश की मैं लगी